दोस्तो रॉक है वो major part बनाता है earth crust का दोस्तो और ये deposition of minerals है दोस्तो मतलब minerals का deposition जो की tough होता है दोस्तो rigid होता है इनका safe और size fix रहता है rocks का rocks दोस्तो basically तीन तरीके के होते हैं अगर बात करें rocks की तो igneous rocks, sedimentary rocks और metamorphic rocks ठीके दोस्तो तो इसके उपर हम next video में बात करेंगे इन तीनो रॉक्स के उपर अलग-अलग अभी हम देखते हैं दोस्तो रॉक साइकल यानि एक रॉक दूसरे रॉक में कैसे फॉर्म होता है और रॉक्स बिसिकली कैसे फॉर्म होते है ठीक है दोस्तो तो दोस्तो रॉक साइकल क्या है कि ये एक relation सोग करता है दोस्तो जो तीनों रॉक है दोस्तो हमारे igneous, sedimentary और metamorphic उनके आपस की बीच के relation को यह सोग करता है कि एक रॉक दूसरे रॉक में कैसे transform होते है ठीक है दोस्तो तो दोस्तो होता क्या है सबसे पहले कि erosion होता है तो जो mountain है या जो surface erosion होता है और वो sediment को produce करते है सडिमेंट का मतलब वो broken down materials ठीक है दोस्तो sediment को produce करते है जो कि transport हो जाता है दोस्तो deep basins, sea के जो basins है दोस्तो उसमें वो transport हो जाता है और वहाँ जाके वो deposit हो जाता है उसके बाद क्या होता है दोस्तो यह hard होने लगता है दोस्तो और यह sedimentary rock को form करता है तो हमने देखा कि erosion के बाद sediment जो produce होता है और वो transport होकर जो deep basin है समुंदर में वहाँ जाके वो deposit हो जाते है और वो hard होने लगते है और वो जाकर sedimentary rock को form करते है ठीक है दोस्तो और जब यह rock और अंदर चले जाते है ठीक है दोस्तो तो pressure और temperature के कारण यह rock metamorphic rock में convert हो जाते है ठीक है दोस्तो और उसके बाद क्या होता है कि यह और अंदर जाने के बाद और depth में जाने के बाद जो heat है दोस्तो वो बढ़ जाता है हीट बढ़ जाता दोस्तो और वो मैटमॉर्फिक रॉक मेल्ट होकर dोस्तो मैगमा को प्रूड्यूस करता है और जिब यह मैगमा वॉल्कैनिक इरपसंस के कारण जब अर्ट सर्फेस के पास आ जाते हैं तो यह ठंडे हो जातेja वापस से और ये igneous rocks को form करते है और दोस्तों वापस surface में आने के बाद igneous rock में जब weathering होता है दोस्तों और erosion के कारण ये वापस sedimentary rock में convert हो जाते है दोस्तों और ये cycle चलते रहता है इसी को हम rock cycle भी बोलते है ठीके दोस्तों आप ये diagram में देख सकते हैं ये rock cycle का flow chart दोस्तों तो igneous rock में अगर weathering और erosion होता है दोस्तों तो sediment बनता है और sediment जब एक जगार जमा हो जाते हैं दोस्तों तब sedimentary rock form होता है फिर sedimentary rock में दोस्तों अगर हम heat या pressure दे तो वो वापस में metamorphic rock form करता है और metamorphic rock में अगर हम और heat और pressure बढ़ा दे दोस्तों तब जाकर ये magma का production करता है दोस्तों magma form करता है और magma जब ठंडा हो जाता है तो cooling और solidification के बाद दोस्तों magma वापस से igneous rock बन जाता है और ये cycle दोस्तों चलते रहता है इसी को हम rock cycle भी बोलते हैं ठीक है दोस्तों तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों वीडियो पसंद आई तो से जादा से जादा लाइक करिए अपने दोस्तों के साथ सेर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए थैंक यू